कहते हैं कि जो लोग हार कर जीतते हैं उन्हें बाजीगर कहते हैं, जीतने वाले को सिकंदर कहते हैं। मैं इसमें बिलीव करता हूं कि जब जब आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आ जाए उसे कन्वर्ट कर दो एक बहुत ही सुहाने एक्सपीरियंस में। मैं हाल ही में अपनी वाइफ को कह रहा था कि जब सिचुएशन बुरी हो ना तो समझ लो भगवान कोई ना कोई कहानी बना रहा है आपकी, जो आज से कुछ समय बाद आप बताओगे लोगों को कि पता है मेरे साथ ये हुआ था तो मैंने ये किया और उसमें से मैं ऐसे आगे निकला। तो उस सिचुएशन में जब चीजें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती तो हमेशा ये याद रखना चाहिए कि यहां पर कोई ना कोई कहानी बन रही है। मेरी लाइफ में ऐसी ही एक कहानी शुरू हुई थी कोविड के समय, जब मेरे ऊपर प्रॉब्लम्स आ गई थी और उन प्रॉब्लम्स से निकलने के रास्ते में मैंने अपने लिए हाईवे क्रिएट कर दिया। ऐसी ही कहानी हजारों लाखों लोगों की है। आज उसमें से एक कहानी आपके सामने ला रहा हूं। West Bengal के एक छोटे से गांव से अपनी परिवार को संभालने के लिए, बहुत सारी डिफिकल्ट सिचुएशन से निकालने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत की, बहुत मेहनत करके अपनी पढ़ाई पूरी की, बहुत सारा काम किया, बहुत वर्क एक्सपीरियंस लिया, लेकिन कोविड में जॉब चली जाती है। इन्होंने हार नहीं मानी, दोबारा एक बार शुरुआत की और जहां पर फिजिकल दुनिया में काम मिलना मुश्किल था, इन्होंने ऑनलाइन दुनिया की तरफ अपने रुख को मोड़ा। बच्चों की ट्यूशंस लेना शुरू कर दिया। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के बच्चों को इंग्लिश और बंगाली लैंग्वेज सिखाते हैं। आज एक successful practical practising digital marketer है। आज मैं आपको मिला रहा हूं एक ऐसे होनहार और मेहनती व्यक्ति से जिन्होंने कड़ी मेहनत करके हमसे digital marketing सीखकर इंप्लीमेंट करके खुद अपना इकोसिस्टम क्रिएट किया है और डिजिटल रचयिता का टाइटल हमसे जीता है। आइए आज आपको मिला रहा हूं Ananda Mahato जी से। नमस्ते Ananda जी, स्वागत है आपका इस इंटरव्यू में।
नमस्ते सर।
सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप रचयिता बन गए, कैसा महसूस करते हैं?
सर मैं तो बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ।
हमारे साथ जो इतने सारे स्टूडेंट्स जुड़े हैं,
हाँ।
जो कभी-कभी डरते हैं, कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी-कभी मायूस हो जाते हैं, कभी-कभी उनकी एनर्जी डाउन हो जाती है, जाते-जाते उनका मार्गदर्शन कीजिए, कैसे और किन चीजों पर ध्यान देना चाहिए रचयिता बनने के लिए।
मैं सबसे पहले जो इस फैमिली में जो भी जुड़ा हुआ है, मैं उस सभी को बताना चाहता हूँ कि आपके लिए सही प्लेटफॉर्म है। आप जिस प्लेटफॉर्म पे आए हो, अगर इस प्लेटफॉर्म से सर से बताए गए सारी चीज़ें का फॉलो करेंगे तो आप बहुत जल्द आप सक्सेसफुल बन जाएंगे। सबसे पहले आपने जो सर ने बोला the strategic secret of the world Earl Nightingale का, वो आप हर रोज सुनिए, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक फोर्टी फाइव मिनट का है शायद, उसको रोज सुनिए। उसमें क्या है ना, उसमें आपको फर्क पता है, फर्क दिखाई देगा मैं किस तरफ का इंसान हूँ, किस तरीके का मैं इंसान हूँ, मैं पाँच परसेंट का हूँ या मैं नाइन्टी फाइव परसेंट का हूँ। ये आपको वहीं पे डिसाइड हो जाएगा कि आप किस लिए इस कोर्स कर रहे हैं, आपका मकसद क्या है, वहीं पे उसको पता चलेगा। और सबसे बड़ा बात, गोल कार्ड, ये कार्ड सबको बनाना चाहिए और डायरी में लिखना, लिखना भी चाहिए। मेरा ये जो डायरी है, ये हर रोज मैं लिखता हूँ, मेरा डायरी है, ये सिर्फ गोल कार्ड लिखने के लिए है और कुछ नहीं। मेरा कोर्स के लिए अलग डायरी है जहाँ पे मैं लिखता हूँ। ये सारे स्टूडेंट को कहूँगा कि कीजिए। और, और एक बात कहूँगा कि जो मॉर्निंग एफर्मेशन नाम का जो सर का साढ़े चार मिनट का वीडियो है, वो सुनिए, आपका एनर्जी बहुत बढ़ जाएगा जो भी प्लेटफॉर्म में सीख रहा है। और सर ने जो बताया नाइन प्रिंसिपल, अगर इस प्रिंसिपल को ध्यान से अगर आप देखेंगे तो इस प्रिंसिपल के अंदर आपका सक्सेस छुपा हुआ है। क्योंकि सत्य, प्रेम और सेवा, सत्य उसी आदमी के पास होता है जिस, जिसके पास स्ट्रेंथ होते हैं और जिसके पास, उसी के पास ऑनेस्ट होते हैं। एक बात है कि सत्य राह पर चलना, सत्य परेशान हो सकता है लेकिन कभी पराजित नहीं हो सकता, वो जीतेगा ही।
सही बात है,
तो सत्य के राह पर चलो, अपना जो भी प्रोडक्ट या बिजनेस जो भी आप कर रहे हो वो सही करो, मतलब उसमें कोई चीटिंग नहीं होना चाहिए।
सही।
जो साहब ने बताया वही उस तरीके से करो और उसको प्रेम भाव से करो, मतलब जो भी काम करो उसमें अपना सारे प्रेम भाव से करो, उसमें कोई एंग्री भाव ऐसा कोई भाव नहीं होना चाहिए। प्रेम से करो और सेवा भाव से करो, मतलब आप कोई भी सर्विस या कोई बिजनेस कर रहा है तो उसको सेवा भाव से करो, ताकि जिस क्लाइंट को आप सर्विस बेच रहा हो, प्रोडक्ट बेच रहा हो, वो कभी ऐसा महसूस ना करे कि जो व्यक्ति को आप प्रोडक्ट बेच रहा है वो चीट हो रहा है, वो लगे कि जो मुझे दिया उससे मुझे बेटर मिला।
Ananda जी, आप एक इंस्पिरेशन है सभी लोगों के लिए। एक आदमी इतनी कठिनाइयों से निकलकर भी पढ़ाई कर लेता है, इतने प्रॉब्लम्स के बावजूद इंप्लीमेंट कर लेता है और अप्रोच करता है, क्योंकि उसके अंदर सच्चाई है। You are great Ananda ji, आपकी कहानी बहुत ही इंस्पायरिंग है।
Thank you sir.
थैंक यू सो मच कि आज आपने समय निकाला और हमारे साथ अपनी बातें शेयर की, हमारे स्टूडेंट्स को गाइड किया कैसे अगर माइंडसेट को सही रखें, प्रिंसिपल्स पे फोकस रखें, गोल तय करें और उसकी तरफ काम करें तो कुछ भी पॉसिबल है। इसका जीता जागता सबूत है आप Ananda ji. Thank you so much,
Thank you sir. मैं सब thank you sir,
thank you. हम आपके कुछ काम आ पाए, ये हमारा सौभाग्य है।
thank you.
आगे कहीं पर भी कुछ जरूरत हो तो प्लीज हमें मौका दीजिएगा।